दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप दोस्तो आज मैं आपके लिए लेके आगया हूँ परफेक्ट लॉक्स्क्रीन विजिट सेटप आप देख सकते हैं कितना ब्यूटिफू लॉक्स्क्रीन विजिट असाइन किया हूँ है आप डेट है 6th of September मैं वीडियो चाहे जरूर लेट अप अपरेचर है बाहर का अब मैं आपको बता दूँ यह कैसे आप भी अपने फोन में ला सकते हैं इसके इलावा भी बहुत सारे विजिट आभी मैं आपको दिखाऊंगा क्या क्या आप्शन है सबसे पहले आपने क्या करना है सैटिंग में गई यह विजिट यह जो ट्वीक डाउनलोड करने न है Zen HTML यह है वो है क्रीपो से डाउनलोड होगा भी मैं आपको बता भी दूँगा साइड में आ भी रही है है वो है क्रीपो जब यह डाउनलोड कर लेंगे आप Zen HTML इसके उपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई थी Zen HTML पे जैसे यह देखिए बैगरा जिरूरी नहीं कि यह जैसे color yellow आ रहा है अगर color आपने change करना है नीचे setting का icon देख रहे हैं यह देखिए color yellow था अगर मैं color इसका red करना चाहूं यह देखिए done किया यह देखिए red हो गया color भी change कर सकते हैं आप अपने coding कुछ भी चाहें जैसे यह blue मैंने sign कर दिया बाहर आगे कुछ भी change कर सकते हैं आप अपने coding इसमें जाके अब इसके लावा आप और देखिए कौन से widget हैं सबसे पहले अगर हमने से हटाना है यहां से remove किया मैं फिर से आपको एक बार दिखा दू हमने जाना है background widget में यह रहा इसको remove किया इसके साथ साथ मैंने देखिए कितने सारे lock screen widget मैंने download कियो है सबका आपको भी बताता हूँ कौन कौन सी repo से है एक ही repo से सारे almost हो जाएंगे यह देखिए यह sign हो जाएगा आप अपने coding set कर सकते हैं यह नहीं चाहिए तो यह sign हो जाएगा बहुत मतलब beautiful lock screen widget है यह बिलकुल free है यह यह देखिए आप कुछ भी आप नहीं पता jailbreak क्या है उपर आई button में link का रहा है पहले आप jailbreak समझ ले क्या होती है उसके बाद पूरी description नीचे मेरे और भी वीडियो है जिसमें यह बताया हुआ कौन कौन से version की jailbreak होती है और कैसे jailbreak करनी है without computer with computer सारे मैंने tutorial अपने fill किये हूँ है यह देखिए कितने beautiful lock screen widget है आप कुछ भी assign कर सकते हैं आप अपने according चाहें कुछ भी color change करना है जैसे यह देखिए pink था इसका मैंने red कर दिया यह देखिए red हो गया कुछ भी चाहें आप अपने according change कर सकते हैं कुछ भी जैसा आपको ठीक लगता है तो guys अगर आपको यह मेरा video पसंद आ रहा है तो please मेर चैनल को subscribe जरूर करने और हो सके इस video को share भी कर दें आगे यह देखिए बहुत beautiful lock screen widget है यह apply तब होगा अगर आप remove करेंगे पहला यह देखिए इसको apply किया बाहर आगे यह देखिए lock screen पे देखिए apply हो चुका है अब करना है क्या है सबसे पहले मैं आपको यह दिखा दूँ सीडिया में गए वहाँ पर आपने यह रीपो डाउनलोड करनी है है यह बिल्कुल फ्री है रीपो कैसे डाउनलोड होती है आपको पता है उपर आई बटन में लिंक का रहा है how to add sources in cdia यह देखिए है वो एक रीपो है यह ध्यान से देख लें है यहां के जब आप डाउन अब उसके बाद जो विजिट मैंने डाउनलोड किया है मैं आपको वह भी दिखा रहता हूं यह रीपो है वह दोस्तों इस रीपो का नाम है evynw में भी यह बना evyn.github.io ध्यान से देख लें आप अब इसमें टांस ओ विजिट है आपको दिखा दू मैं अभी बहुत सारे विजिट है इसमें आप अपने कोडिंग जो मरजी चूज कर सकते हैं यह रही दोस्तों इसके लावा आप चाहें तो डेट टाइम का फॉन्ट का जो कलर है वो भी चेंज कर सकते हैं आप चाहें अ मैंने यह डाउन्डूड किया आप देख सकते हैं लॉक स्क्रेट बीजिट एट पैक है ट्यन्पैक है एटीन ट्योड्य पैक है यह मैंने डाउन्डूड कियो है और उसके लावा LSEW212 यह मैंने किया है डाउनलोड बट इसमें बहुत सारे विजिट है आप अपने कोडिंग डाउनलोड कर सकते हैं कुछ भी चाहिए डिफरेंट डिफरेंट कलर से तो गाइस समझ आ गया होगा सबसे पहले आपने जैन एस्टीमल डाउनलोड करना है उसक आप कोडिंग अपने साइन कर सकते हैं कलर चेंज करना है यहां पर गए यह रेखिए आप यह कलर हो जाएगा हमने डन किया यह देखिए तो गाइस आशा करता हूँ आपको आज का मेरा टुटोरियल पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो प्लीस मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और हो सके इस वीडियो को आगे दी शेयर करते हैं अभी के लिए इतना ही धन्यवाद